आज की डेट में पैन लेवल पे जो रिस्पॉंस मिल रहा है साउत की मुविस को उससे अलमुस्ट बॉलिवूड पूरी तरह से बर्बाद हो रहा है क्योंकि जिस लेवल पे साउत वाले कांटेंड बना रहा है बॉलिवूड उसके आसपास भी नहीं भटकता जिस वज़े से बॉलिवूड के हर बड़ी मुवि लिटरले धूल चाट रही है और जहां साउत की मुविस साओ 200,000 क्रोड का बिजनस आसानी से कर रही है वही बॉलिवूड के बड़ी-बड़ी मुविस भी 50 क्रोड कमाने के लिए तरस रही है अब जिस तरह से सदन मुवी के बॉक्स अरेक्शन निकल के आ रहे है आरारार विक्रम और केजिए इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है और दे कश्मीर फाइल्स के बात कर तो उसने तो एक बहुत बड़ा ही रिकॉर्ड बना दिया है क्रिटिकली भी और कमर्शेल भी तो इससे ये बात क्लेर हो रही है कि एक अच पर स्टोरी टेलिंग और कॉंटेंट के नाम पर बॉल वूड अल्टिमेट लेवल पर हग रहा है जहां पाउत में ताजा ताजा नया नया फ्रेश कॉंटेंट देखने को मिलता है जिसके स्टोरी टेलिंग का तरीका बहुत ही यूनिक होता है और सबसे बड़ी बात मास मूवी होती है जो लॉजिक के साथ बवाल लेवल का इंटेटेंडमेंट देती है और कार्थी के टू इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है जो लिटरली बॉक्स ओफिस को बहुती बुरी तरह से फोड रही है वो भी सिर्ब अपने फ्रेश और यूनिक कॉंटेंड और क्योंकि बॉलिवूड के गिसी पेटी स्टोरी टेलिंग का तरीका अभी तक बदला नहीं है अब देखो जिस तरह से साथ में बजट और टैलेंट का यूज बहुती कड़क लेवल पे किया जाता है याने वो चेज मूवी की कास्टिंग, विजवल्स और पफॉरमस के ये विजवल्स देखके ऐसा लगता है कि ये दोनों भी मूविस काफ़ी तगड़े बजट पे बनी है पर एक्चली में मिननल मूरली काफ़ी लोग बजट सूपर हेरो मूवी है और केज़ेफ के दोनों भी चप्टर के बजट की बात ही कि अगर उसे देड़ सो करोड के ब आज दिखाया जाता है वो भी बिना किसी लॉजिक के और इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है शमशेरा जो एक एक एक्शन मूवी कम और रोमेंटिक मूवी ज़्यादा लग रही थी अब बॉल्लीवूड टैलेंट का इतना टट्टी लेवल पे यूज़ करेंगा तो शोस कैंसल नहीं होंगे तो और क्या होंगे उपर से साउत की जो भी मूवीज होती है वो पूरे ग्लोबल ओडियन्स के लिए बनाई जाती है अब उसमें बजट स्टार फला ना डिमका ना बिल्कुल भी मैटर नहीं करता मैटर करता है बस एक जेन्वेन कॉन्टेंट जो लोग इसको देखा जाए तो वो आज भी मल्टिप्लिक्स के ओडियन्स में पसा हुआ है जिसका सोकल अर्बन कॉन्टेंट छोटे शेहरों तक तो बिल्कुल नहीं पहुशता वहीं यूटूब से लेके फ्री के छत्री में साउत का गर्मा गरम मसालेदर कॉन्टेंट लोगों त साब से बदला है और एक जमाने में जिसके एक्षिन और डैलोक्स का मजा कुड़ाया जाता था आज उसी क्रियेटिविटी ने इंडियन सिनेमा का नेक्स्ट लेवल का बेंचमार्क स्टेट किया है जिस वज़े से बॉलिवूड की हालत आज मिट्टी में मिल जाने जैसी ह हो चुकी है और ऐसे ही इपिक लेवल का शिट बॉलिवूड दिखाते रहा तो बॉलिवूड का हिस्टरी होना तय है जो कब माइथोलोजी बन जाए इसके कोई गैरेंटी नहीं तो इसी बात पे जीबिएफ के ये वीडियो तुमें दिल पे लगा हो तो लाइक करना दिमा के साथ टेक केर गुडबाई